दो शेर के बच्चे एक काली धाटी नामक जगह पर पहुँचे हैं जहाँ पर सिर्फ खतरनात लकरबग्गे रहते हैं। उन्हें चारों तरफ से लकरबग्गों ने घेर लिया है और वहाँ पर लकरबग्गों की रानी आ जाती है। सिंगी कहती है आज हमारी किस्मत जाग उती है कि राजकुमार को आज हम खाएंगे। सिंबा कहता है तुम हमें नहीं खा सकती क्योंकि हम यहां के राजकुमार है। और इस पर सिंगी ने कहा कि तुम्हारे बाप का यहां पर कोई राज नहीं चलता। और राजा का खबरी जेजू वहाँ आ जाता है और उन्हें बचाने की कोशिश करता है पर लकरबग्गे उसकी बातना मानकर दोनों शेर के बच्चों पर हमला करते हैं और वहाँ पर एक बाप अपने बच्चे को बचाने यानि जंगल का राजा मुफासा आ जाता है मुफासा अपने बच्चे को बचाने के लिए भैसों के जुंड में कूच जाता है और सिंबा को एक महफूज जगह पर रखकर खुद ऊपर आने की कोशिश करता है पर वो पूरी तरह से ऊपर नहीं आ पाता इसलिए अपने भाई से मदद मानता है लेकिन उसका कमिना उसकी जगह लेने के लिए उसे मार कर नीचे की और गिरा देता है और मुफासा की गिरते ही मौत हो जाती है